हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज इस वीडियो में हम आईपीएल के match number nine Kings Eleven Punjab versus Rajasthan Royals के ऐतिहासिक मैच का रिव्यू देखेंगे। तो राजस्थान ने टॉस जीत के फील्डिंग चूज़ की, पहले बैटिंग करने आई पंजाब। मयंक अग्रवाल और के राहुल के बीच हुई 183 रन्स की पार्टनरशिप। सिर्फ़ 105 बॉल में दोनों के बीच 183 रन्स की पार्टनरशिप हुई। मयंक अग्रवाल ने 106 रन बनाए सिर्फ़ 50 बॉल में और के राहुल ने बनाए 69 54 बॉल में। और अगर इस वक्त के ऑरेंज कैप की लिस्ट देखें तो दोनों बिल्कुल बराबर ही हैं, सिर्फ़ एक रन का फ़र्क है मयंक अग्रवाल और के राहुल में। के राहुल एक रन आगे हैं, लेकिन स्ट्राइक रेट मयंक अग्रवाल की काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। और दोनों की बदौलत, दोनों के स्कोर की बदौलत पंजाब काफ़ी ज़्यादा आगे निकली और फिनिशिंग टच दिया निकोलस पूरन के कुछ बड़े शॉट्स ने और स्कोर को 223 तक पहुंचाया। लेकिन जब राजस्थान की बैटिंग आई, तब कोटरल ने शुरू शुरू में ही जॉस बटलर की विकेट ली, लेकिन उसके बाद पावर प्ले के अंदर अंदर स्टीव स्मिथ ने 34 रन बनाए सिर्फ़ सतारह बॉल में। स्टीव स्मिथ के आउट होने के बाद संजू सैमसन ने अपनी फॉर्म दिखाई। स्टीव स्मिथ ने 26 बॉल में 50 बनाई और अगली बॉल पर आउट हो गए, लेकिन संजू सैमसन ने जिस तरह की बैटिंग की 84 बनाए 41 बॉल में, कमाल ही कर दिया संजू सैमसन। लेकिन इस मैच में जो रियल गेम चेंजर रहे वो थे राहुल तेवतिया। राहुल तेवतिया ने 31 बॉल में 53 रन बनाए और अपनी लास्ट 12 बॉल में राहुल तेवतिया ने आठ छक्के लगाए। लास्ट 12 बॉल में राहुल तेवतिया ने 45 रन बनाए और किंग्स इलेवन पंजाब के हाथ से जीता जिताया मैच खींच लिया। कोटरल के ओवर में पाँच छक्के लगाए राहुल तेवतिया ने और शमी के भी 54 रन पड़े, लेकिन रवि बिश्नोई ने बहुत अच्छी बॉलिंग की, सिर्फ़ 34 रन दिए अपने चार ओवर में। प्रेजेंटेशन सेरेमनी में राहुल तेवतिया को कोई अवार्ड तो नहीं मिला, लेकिन ये इनिंग के कारण शायद वो पूरा आईपीएल खेल।